हेलो दोस्तों, vivechana में आपका स्वागत है। बॉलीवुड सुपरस्टार Anil Kapoor हमेशा अपनी जवानी को लेकर चर्चा में रहते हैं। Anil Kapoor ने कई दशकों तक फैंस को अपनी एक्टिंग से एंटरटेन किया है। आपको बता दें, Anil Kapoor ने अपने अड़तीस साल फिल्म इंडस्ट्री को दिए हैं। Anil Kapoor एक ऐसे कलाकार हैं जिन पर आज भी लड़कियां फिदा हैं, यहां तक कि लड़के भी उनकी जवानी के राज जानना चाहते हैं। Anil Kapoor जितना ज़्यादा अपनी एक्टिंग के लिए फेमस हैं, उतना ही वो अपने फिजिक को लेकर भी जाने जाते हैं। वो हमेशा इतने ज़्यादा फिट रहते हैं कि लोग उनसे पूछते हैं कि वो फिट रहने के लिए क्या करते हैं। वैसे तो कई फिल्मी सितारे जवान दिखने के लिए प्लास्टिक सर्जरी का सहारा लेते हैं। ऐसे में Anil Kapoor की फिटनेस को लेकर भी कई तरह की अफवाहें उड़ती रहती हैं। तो कोई कहता है कि वो फिट रहने के लिए सांप का खून पीते हैं, तो किसी का कहना है कि उन्होंने प्लास्टिक सर्जरी करवा रखी है। हाल ही में Anil Kapoor मशहूर एक्टर अरबाज खान के फेमस शो पिंच में पहुंचे थे। बातचीत के बीच एक्टर अरबाज खान ने भी Anil Kapoor से यह सवाल पूछ लिया कि वो जवान दिखने के लिए क्या करते हैं। तब उन्होंने इस बात का जवाब देते हुए कहा कि वो ऐसा कुछ भी खास नहीं करते जिससे वो जवान दिखें। उन्होंने बताया वो बस भगवान का स्मरण करते हैं। उनका कहना है कि हमें अपने बिजी लाइफ के चौबीस घंटों में से भगवान के लिए थोड़ा समय ज़रूर निकालना चाहिए। साथ ही एक्टर ने उन लोगों को भी मुंह तोड़ जवाब दिया जो कहते हैं कि Anil Kapoor जवान रहने के लिए कई नुस्खे अपनाते हैं। इसके अलावा अभी हाल ही में ये भी अफवाह उड़ रही थी कि एक्टर Anil Kapoor अपनी पत्नी को तलाक देने वाले हैं। साथ ही कहा जा रहा था कि वो अपनी उम्र से छोटी कलाकार के साथ शादी भी करेंगे। दरअसल actor Anil Kapoor coffee with Karan show का हिस्सा बनने पहुंचे थे। करण जौहर उनसे सवाल जवाब कर रहे थे। इतने में करण जौहर ने Anil Kapoor से पूछा कि अगर आपको किसी एक्ट्रेस के लिए अपनी पत्नी को छोड़ना पड़े तो आप किस एक्ट्रेस को चुनेंगे। तब Anil Kapoor ने कंगना रनौत की ओर इशारा किया। मजाक मजाक में दिए Anil Kapoor के इस जवाब को लोगों ने गंभीरता से ले लिया और कयास लगाने लगे कि एक्टर अपनी पत्नी से तलाक लेने वाले हैं। तो दोस्तों, क्या लगता है आपको, क्या इस बात में है सच्चाई या सिर्फ है ये एक अफवाह कि Anil Kapoor दे देंगे सुनीता कपूर को कंगना रनौत के लिए तलाक? अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक vivechana को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ मिलेंगी आपको बॉलीवुड से जुड़ी हर अपडेट। धन्यवाद।